जानबूझ के ऐसे ऐसे लोगों को गिरफ्तार करना ताकि इलेक्शन में ना ये ना बजेगा बांस ना बजेगी बांसुरी, सबको जेल में ठोको और चुपचाप इलेक्शन जीत जाओ और अपनी झूठ फैला फैला के और हर हर मोदी हर हर गंगे करके ड्रामेबाजी करके और आंसू बहा के दोबारा सत्ते में आ जाओ। ये ड्रामा था बेटा। इतने इस देश से भगोड़े भागे हुए हैं जो कि आज की सरकार के नजदीकी लोग हैं, वो देश से भागे हुए हैं। मेंबर पार्लियामेंट भी भागा हुआ है BJP का, तो उनको पकड़ा नहीं और यहाँ के लोगों को पॉलिटिकल प्रतिद्वंदी को पकड़ा जा रहा है। सरकार जानबूझ के इनको इसलिए पकड़ रही थी ताकि उनको एडवांटेज, उनको फायदा मिल जाए इलेक्शन के अंदर, अपना अपनी सरकार बचाने के लिए कर रहे थे। ये अपराधी हैं देश के प्रति। ये सब उन लोगों के खिलाफ इस कानून का मिसयूज किया गया जो सरकार के खिलाफ थे, सरकार की आलोचना कर रहे थे और सरकार की गलत नीतियों का देश के सामने उनको बता रहे थे, देश को जागरूक कर रहे थे। अगर घटिया काम को सीएम और पीएम करते हैं तो वो घटिया ही कहलाया जाएगा, चाहे वो सीएम हो चाहे पीएम।
जो अरविंद केजरीवाल, जो अभी दिल्ली सुप्रीम कोर्ट ने उनको बेल दी है, ये माना जा रहा है कि अरविंद केजरीवाल ने कोई भी दायर याचिका या फिर अर्जी नहीं दायर की थी अपनी बेल को लेकर। उनका कहना था कि ये जो गिरफ्तारी है यह पूरी तरह अवैध है। आइए हम इससे बात करते हैं कि as a chief minister Arvind Kejriwal अगर जेल अरे बेल पे बिना अर्जी लगाए हुए बाहर आए हैं तो क्या आप उसका आपको उसके बारे में क्या कहना है?
देखिए बेटा, सुप्रीम कोर्ट जो है देश की आखिरी कोर्ट होती है और सुप्रीम कोर्ट को ये मैंडेट है संविधान की तरफ से, ये आदेश है एक तरह से कि सुप्रीम कोर्ट कंप्लीट जस्टिस करे, पूर्ण न्याय करे, पूरी तरह से न्याय करे लोगों के साथ। वो इसलिए आए थे कि उनकी गिरफ्तारी अवैध है, मगर जब तक उस गिरफ्तारी अवैध है पे फैसला नहीं हो रहा, जब तक उस मुकदमे का फैसला पूरा नहीं होगा, तब तक वो गिरफ्तार है, उसको बीच में इंटरिम रिलीफ दिया जा सकता है, अंतरिम कोई राहत दी जा सकती है। जैसे कोई कैदी है, वैसे भी जेल में है या थाने में है या जेल में चला गया, उस अचानक उस आदमी की माँ गुजर गई या घर में कोई डेथ हो गई, कोई और कारण हो गया, तभी उनको अंतरिम राहत मिलती है कानून से। जाओ भाई क्रियाक्रम करो घर में जाके, दो दिन की बेल, एक दिन की बेल, जैसे सिसोदिया को बेल मिली है, एक तरह से अंतरिम राहत मिली है। क्या मिली है कि हर मंडे को शायद वो अपनी पत्नी से मिलने आते हैं, बीमार है उनकी पत्नी, अब तीन दिन के लिए राहत मिली है शादी में जाने के लिए। तो क्योंकि हमारा जो संविधान है, संविधान में प्रियम्बल है। प्रियम्बल क्या होता? किसी डॉक्यूमेंट के सबसे पहले प्रस्ताव होता है कि उसमें भाई ये अंदर ये डॉक्यूमेंट क्या काम करेगा, कहाँ किस काम के लिए बनाया है ये, ये उसमें है political justice, economical justice, social justice, तीन तरह के न्याय की गारंटी देता हमारा संविधान। अब पॉलिटिकल जस्टिस क्या होता है? पॉलिटिकल जस्टिस तो ये है कि इस देश के 18 साल से आयु जिसकी हो जाती है, हर सिटीजन को बिना कास्ट देखे, बिना क्रीड देखे, बिना उसकी एजुकेशन देखे, सबको मताधिकार है। और फिर एक एज है, 21 है, 25 है, 35 है, अलग अलग जगह के लिए, जो उस आदमी उस एज को और उस पैरामीटर को पूरा करता है उसको इलेक्शन कंटेस्ट करने का भी अधिकार है। तो कैसे रोक सकते हैं? अरविंद केजरीवाल को इन्होंने बाद में गिरफ्तार किया, मेन केस के साथ तुरंत गिरफ्तार नहीं किया, बाद में कहा भाई तुम भी शामिल हो, तुम्हारा भी हाथ है इसमें। और आज सुप्रीम कोर्ट ने एक बहुत अनोखा बढ़िया फैसला दिया है, जस्टिस ओका के बेंच ने। उन्होंने ये कहा है किसी केस में अगर मान लो 100 एक्यूज्ड भी हैं, 100 लोगों का नाम है और आपने शुरू में 2, 4, 5 को गिरफ्तार किया है, बाकी की आप जांच कर रहे हो, और गिरफ्तार करके जब कोर्ट में केस चला गया, कोर्ट में केस जाने के बाद फर्दर किसी को गिरफ्तार करना है तो आपको कोर्ट की अनुमति लेनी पड़ेगी, अपने आप गिरफ्तार नहीं कर सकते। तो केजरीवाल को भी बिना अनुमति के गिरफ्तार किया था, अपने आप गिरफ्तार किया था। केजरीवाल को इस बात पे राहत दी है कि पार्टी के कन्वीनर हैं, मुख्यमंत्री हैं, इलेक्शन हो रहे हैं, देश में इलेक्शन सबसे बड़ा पर्व होता है, त्यौहार होता है, और इस त्यौहार में क्योंकि लेवल प्लेइंग फील्ड होना चाहिए, पोजीशन अपोजिशन जो लोग आपस में कंटेस्ट करते हैं वो सब लोग मैदान में नहीं होंगे तो उनके हक हकमारी होगी, उन लोगों की हकमारी होगी, न केवल अरविंद केजरीवाल की, उन सब लोगों की भी जो उस पार्टी के साथ समर्थन के साथ खड़े हैं, उसे इलेक्शन कंटेस्ट कर रहे हैं या उसको वोट देना चाहते हैं। वो चाहते हैं कि अरविंद केजरीवाल भी जनता के सामने आके वो सारी बातें बताएं जो आरोप दूसरी पार्टियां प्रतिद्वंदी पार्टी लगा रही है उनके ऊपर, ताकि उनका जवाब देने का मौका मिले। जेल में तो फिर रह लेंगे, बाद में भी चले जाएंगे। तो ये अधिकार इस देश में संविधान देता है, ये कोर्ट ने नहीं दिया। कोर्ट तो एक माध्यम है, कोर्ट एक माध्यम है लोगों को रिलीफ देने के लिए, मगर ये मैंडेट, ये आदेश एक तरह से कॉन्स्टिट्यूशन का, संविधान का है कि लोगों को बिना ट्रायल किए तुम जेल में लंबे समय तक नहीं रख सकते। अगर मान लो ट्रायल होती है, दोनों तरफ के गवाह पेश होते हैं, दलील होती हैं, रीजनिंग होती है, कोर्ट देखती है हाँ भाई इसने ये गलत काम किया, इसको 2 साल की सज़ा, 4 साल की सज़ा, मगर सज़ा से पहले आप जेल में रखो, जमानत ना होने दो। वो गलत हो रहा था देश में, देर आए दुरुस्त आए, ये काम भी देर से किया कोर्ट ने, ये पहले करना चाहिए था। सभी पॉलिटिकल लोगों को, अभी वो देश के लिए खतरा नहीं, वो भगोड़ा नहीं है। कितने इस देश से भगोड़े भागे हुए हैं जो कि आज की सरकार के नज़दीकी लोग हैं, वो देश से भागे हुए हैं। मेंबर पार्लियामेंट भी भागा हुआ है BJP का, तो सुभाष चंद्रा जो जी न्यूज़ का मालिक है, वो सारे के सारे वो लोग, उनको पकड़ा नहीं, और यहाँ के लोगों को, पॉलिटिकल प्रतिद्वंदी को पकड़ा जा रहा है और पकड़ा है। इसलिए कोई गलत काम नहीं, अच्छा काम किया। सरकार जानबूझ के इनको इसलिए पकड़ रही थी ताकि उनको एडवांटेज, उनको फ़ायदा मिल जाए इलेक्शन के अंदर, इसलिए।
और सर तो कह सकते हैं कि जो प्राइम मिनिस्टर मोदी या फिर BJP की पार्टी है, वो इसलिए उनको कोई मुद्दा नहीं मिल रहा था, इसलिए अरविंद केजरीवाल को शराब घोटाले के तहत उनको झूठा आरोप के तहत जो उन्होंने उनको एक एफआईआर दर्ज की थी जिसके तहत उनकी गिरफ्तारी हुई, उसके तहत अगर सुप्रीम कोर्ट ने ये उनके खुलेआम उनको फटकार लगाई है और ये साबित किया है कि किसी को बिना आरोप सिद्ध हुए एज ए चीफ मिनिस्टर को आप चुनाव से पहले इतने गर्मजोशी के अंदर आप हिरासत में नहीं ले सकते और बिना बेल पे बिना अर्जी लगाई उनको सुप्रीम कोर्ट ने रिलीफ दे दी। और वहीं से अरविंद केजरीवाल का आज अरविंद केजरीवाल का अखिलेश यादव संग जो प्रेस कॉन्फ्रेंस हुआ था उसमें भी अरविंद केजरीवाल ने ये माना है कि मैं ओनली चुनाव के बदे नज़र रखते हुए मैं यहाँ पे हूँ, फिर उसके बाद अपने आप को पूरी तरह सरेंडर कर दूंगा। मुझे विश्वास है कि मैं वापस बरी होकर मेरे पे जो भी आरोप सिद्ध हुए हैं वो नकारात्मक है, आरोप सही नहीं है।
हाँ, ये तो है बिल्कुल। देखो, कोर्ट ने उनको एक तारीख तक रिलीफ दिया है, दो तारीख को उनको पेश होना, वापस जेल में जाना है। वो उस वक्त सरेंडर करेंगे, उसको मानेंगे वो उस बात को, क्या दिक्कत है। अगर उनके ऊपर फिर आरोप सिद्ध होता है, कोर्ट में केस चलता है, तो वहाँ सज़ा हो, अगर वो अपराधी पाए जाएंगे तो सज़ा हो जाएगी, ना पाई जाएगी तो बरी हो जाएंगे। मगर लोगों को जेल में रखना और वो भी पॉलिटिकल प्रतिद्वंद्विता की वजह से, दैट इज़ नॉनसेंस। और वही काम हुआ था। और उन्होंने ये कह रहे हैं ना, उन्होंने बिना वैसे दे दी जमानत, ऐसे नहीं दी, बेकायदा उन्होंने कोर्ट में लिखा है कि जब तक इसका डिसीजन हो केस का, हमें अंतरिम राहत दी जाए। वकीलों ने डिमांड की उस बात के, उनके वकील ने डिमांड की है, वैसे थोड़ा छोड़ दिया अपनी मर्जी से। उसके दो तीन दिन बहस हुई है और सरकारी वकीलों ने भी फिर बहस की है। इतनी लंबी बहस होनी नहीं चाहिए थी, बहुत लंबी, इतनी तो देश में कभी नहीं हुई जमानत के केस पे जितनी अरविंद केजरीवाल के और वो जो झारखंड के मुख्यमंत्री है उस पर, या कोई कहीं और नौजवान हैं जो सोशल एक्टिविस्ट हैं, कहीं पत्रकारों की, और नौलखा या क्या नाम है अभी वो क्या न्यूज़ क्लिक के, न्यूज़ क्लिक के आदमी की, जो न्यूज़ क्लिक के क्या था, सबीर क्या नाम है न्यूज़ क्लिक वालों का, न्यूज़ क्लिक के जो संस्थापक हैं, हाँ हाँ, उनको प्रबीर पुरकायस्थ, उनको भी सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि इनकी गिरफ्तारी अवैध थी, गलत तरीके से गिरफ्तार किया था। तो इससे क्या होता है, ये सब उन लोगों के खिलाफ इस कानून का मिसयूज किया गया जो सरकार के खिलाफ थे, सरकार की आलोचना कर रहे थे और सरकार की गलत नीतियों का देश के सामने उनको बता रहे थे, देश को जागरूक कर रहे थे। जानबूझ के ऐसे ऐसे लोगों को गिरफ्तार करना ताकि इलेक्शन में ना ये ना बजेगा बांस ना बजेगी बांसुरी, सबको जेल में ठोको और चुपचाप इलेक्शन जीत जाओ और अपनी झूठ फैला फैला के और हर हर मोदी हर हर गंगे करके ड्रामेबाजी करके और आंसू बहा के दोबारा सत्ते में आ जाओ। ये ड्रामा था बेटा। इसलिए सुप्रीम कोर्ट तो बैठी इसलिए है, हाई कोर्ट इसलिए है, लोगों के देश का संविधान बचे, देश के लोगों के फंडामेंटल राइट बचे और देश के लोगों का राइट टू लाइफ और लिबर्टी, ताकि वो फ्री रह सके। आपके पत्रकारों को भी पकड़ा, जो अच्छे पत्रकार हैं उनको डराने की कोशिश की और सोशल मीडिया के भी लोगों का किसी का डिमोनेटाइजेशन कर दिया, किसी का चैनल बंद कर दिया। ये बदमाशी थी। ये देश को बचाने के लिए नहीं, ये अपनी सरकार बचाने के लिए बदमाशी कर रहे थे। ये सरकार का, ये कानून का दुरुपयोग अपना अपनी सरकार बचाने के लिए कर रहे थे। ये अपराधी हैं देश के प्रति, देश के अपराधी हैं, इनके खिलाफ कार्रवाई होनी चाहिए और होगी भी फ्यूचर में।
और सर, जो ये BJP की ओर हैं, बहुत सारे लोग ये बोल रहे हैं कि जो पंजाब की एक सीट से जो भिंडर वाला जो केस चल रहा था, मतलब उन पे एक आरोप लगा था, उन्होंने अपना नामांकन जेल से ही भरा है, तो उनको भी ये बोल रहे थे कि अरविंद केजरीवाल को अगर जमानत मिल सकती है, चुनाव के लिए, प्रचार के लिए उनको बेल मिल सकती है, तो कांग्रेस के जो प्रवक्ता लोग हैं, जो कांग्रेस की तरफ से उन्होंने जो हेमंत सोरेन को लेकर आरोप है, उनका भी कहना है कि उनको भी मौका मिलना चाहिए कि वो अपना प्रचार कर सके और जिस तरह अरविंद केजरीवाल को उतने दिन की रिलीफ मिली है उनको भी रिलीफ मिल सके। इस पे आपका क्या कहना है?
बिल्कुल मिलनी चाहिए। मैं तो बेटा पहले से ही कह रहा हूँ, मैं तो जब तक इनको रिलीफ नहीं मिला था सबसे पहले आवाज़ उठाने वालों में से हूँ मैं तो इस देश में। जो इन लोगों के वकील हैं सुप्रीम कोर्ट में, उनसे भी पहले मैं तो आवाज़ उठा रहा कि पॉलिटिकल जस्टिस के लिए सब लोगों को जमानत देनी चाहिए, अंतरिम राहत देनी चाहिए, ताकि लोग देश के इस महापर्व में हिस्सा ले सकें, इलेक्शन में हिस्सा ले सकें। और किसी ने अपराध किया है तो ट्रायल होगा और अपराधी पकड़े जाएंगे अगर अपराध किया है तो। उसमें चाहे अरविंद केजरीवाल हो या कोई एक्स वाई जेड कोई भी हो, ऐसा कुछ नहीं है। देश अपराधियों के साथ नहीं है, मगर देश देश के लोगों के फंडामेंटल राइट के साथ है। तुम ज़बरदस्ती सरकार में के नशे में दबाव बना के एजेंसियों को, और एजेंसियों के लिए लोग झुक जाते हैं। इमरजेंसी में तो इस देश की जुडिशरी भी झुक गई थी। जब जुडिशरी झुक सकती है तो अफसरों की क्या औकात है, जो अफसर अपनी पोस्टिंग के लिए या आ, पैसा कमाने के लिए कुछ भी हाँ में हाँ मिला देते हैं पॉलिटिशियन के, जो सरकार में होते हैं। सरकारी कर्मचारी आज एक अपशब्द हो गया है। सरकारी का मतलब है पिट्ठू, सरकारी का मतलब है चमचा, सरकारी का मतलब है आंख मीच के जो कुछ उसका बॉस कहेगा कुछ भी करो, उल्टा पुल्टा कुछ भी करा लो। ये हो गया सरकारी का बहुत गलत मीनिंग हो गया है। क्यों हो गया? क्योंकि ऐसा आचरण देखने को दिखाई दे रहा है सरकारी कर्मचारियों का। इस वजह से कभी भी जो सरकारें होती हैं, सरकारों की मर्जी नहीं होती। ये राजा रजवाड़ों का समय नहीं है, ये शासन नहीं है, यहाँ व्यवस्था है और व्यवस्था में सबको संविधान और कानून के हिसाब से चलना होता है। चाहे वो रिक्शा चलाने वाला लाल, लाल बत्ती क्रॉस करने का मामला, वो भी गलत नहीं चला सकता। ऐसे ही चाहे सीएम हो चाहे देश का प्राइम मिनिस्टर है, वो भी उसी तरह से उनको करना है ज़रूरी, जैसे एक रिक्शा पुलर अपनी रिक्शा को सही तरीके से पुल करे, सड़क पे चलाए, उसी तरह से एक प्राइम मिनिस्टर और सीएम भी अपने सरकारी ड्यूटी वाली रिक्शा को सही चलाए। इससे ज़्यादा कोई और मायने नहीं है इनके। ये कोई वो नहीं है कि रिक्शा पुलर छोटा आदमी और ये ग्रेट आदमी, कोई ग्रेट नहीं, आचरण से ग्रेट होता है। अगर घटिया काम को सीएम और पीएम करते हैं तो वो घटिया ही कहलाया जाएगा, चाहे वो सीएम हो चाहे पीएम हो।